नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज के समय में रिलेशनशिप में आना एक कॉमन बात है। दोस्तों, कपल को रिलेशनशिप में आने से पहले सोच समझकर फैसला लेना चाहिए। दोस्तों, ऐसा होता है कई बार लाइफ पार्टनर की तलाश में आप गलत फैसले ले लेते हैं और आपका जीवन बर्बाद हो जाता है। यही कारण है कि आज के समय में शादी के पहले डेटिंग का ट्रेंड बढ़ा हुआ है। आज के दौरान लड़का लड़की रिलेशनशिप में आगे बढ़ने से पहले एक दूसरे को बेहतर तरीके से जानना और समझना चाहते हैं ताकि उन्हें आगे दिक्कत ना हो। दोस्तों, आपको बता दें, अगर आप भी रिलेशनशिप में हैं और डेटिंग पीरियड में हैं तो आप इन चीज़ों को बेहतर ध्यान दें। यानी जो वीडियो में हम आपको पॉइंट बताने वाले हैं उन पर आप ध्यान दें तो भविष्य में आपको तकलीफ नहीं होगी। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कुछ ऐसी ही पर्सनालिटी के रोग जिनके रिलेशनशिप में लोगों को दिक्कत होती है। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो ये ऐसे पांच मर्दों के बारे में जानते हैं जिन्हें स्त्रियों को हमेशा मतलब दूरी बना लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे मर्दों के साथ रहने से स्त्रियों का जीवन तबाह हो सकता है। चलिए जानते हैं उन्हीं मर्दों के बारे में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अगर यूट्यूब चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट, स्पेस कम देने वाला इंसान। अगर कोई व्यक्ति आपके ऊपर ज़्यादा कंट्रोल बनाए रखना चाहता है या आप पर नज़र रखता है तो यह पार्टनर आपके लिए ठीक नहीं है। आपको क्या खाना है, क्या पहनना है, कहाँ जाना है, किससे मिलना है और किससे बात करना है, इन सब चीज़ों में अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा दखलंदाजी करता है तो यह आपके लिए अच्छा लाइफ पार्टनर नहीं साबित होगा। जीवन में ज़्यादा रोक टोक करने वाला व्यक्ति किसी को पसंद नहीं होता है और यह रिश्ते की अच्छी निशानी नहीं होती है। अगला पॉइंट है, झूठ बोलने वालों से बना लें दूरी। झूठ बोलने वाले लोग रिलेशनशिप में थोड़ा बहुत झूठ बोलना, थोड़ा बहुत मतलब झूठ बोल लेते हैं, लेकिन हर बार झूठ बोलना या अपने रिलेशनशिप में बहुत ही सच्चाई को छुप छुपाना और झूठ का सहारा लेने वाले लोग, ऐसे लोगों का रिश्ता नहीं टिकता है। ऐसे में परफेक्ट लाइफ पार्टनर वही होता है जो कभी झूठ ना बोले। झूठ बोलने वाले हमेशा धोखा देते हैं। और दोस्तों, अगला पॉइंट है मतलबी। अगर कोई व्यक्ति अपने बारे में ही सोचता है, आपके बारे में नहीं सोच रहा है, तो यह गलत रिलेशनशिप की निशानी है, क्योंकि पार्टनर वही अच्छा होता है जो आपके साथ साथ अपने और आपके दोनों के भविष्य में या आपके पैशन, इंटरेस्ट, करियर और पसंद के बारे में सोचे और उसको ज़्यादा तवज्जो दी।
दोस्तों, अगला पॉइंट है कमिटमेंट बनाना ज़रूरी। जी हाँ दोस्तों, रिलेशनशिप में आने से पहले आपको अपने भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। ऐसे में आप समय बर्बाद करने से बेहतर है कि अगर पार्टनर सही है तो कमिटमेंट बना लें, वरना अगर व्यक्ति कमिटमेंट करने से डर रहा है तो उससे तुरंत दूरी बना लें। तो ये था आज का हमारा वीडियो। जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching my video.